Good morning students, how are you? Welcome in your science class. Students, today we are going to do practice of plant. So that you can draw the diagram of plant properly. हंजी बेटा, आज हम क्या करेंगे? प्रैक्टिस करेंगे, plant की diagram की. Okay, so let's start. हंजी बेटा, जब भी आप diagram बनाएंगे, तो आपने क्या धियान रखना है? कि आपने diagram plane phase पर बनाने है, ठीक है? अब कैसे बनाने है? मैं आपको सिखाऊंगे. सबसे पहले आपने क्या करना है? एक line लगाने है. ठीक है? आपने plane phase लेजी है, उसके center में आपने इतनी line लगाने. अब इस line का जो mid point है, चीक है? इससे आपने क्या करना है? एक line नीचे को, one line, two line, three, four. अब total lines कितनी होगे आपके? फाइब. अब आपने क्या करना है? जो आपने five lines ड्रॉ की है, इनके अंदर जो है, छोटे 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 lines है, ड्रॉ करने हैं. आपने देखिए इस तरह से. ओके? होगे? उसके बाद आपने क्या करना है? जो ये mid point था. इससे हमने क्या करना है? एक उपर की तरफ line, अब इसको double कर लेंगे. अब ध्यान रखना है कि ये जो line में ने लगाई है, आपने scale से नहीं लगानी है. आपने free hand से draw करनी है. ओके? उसके बाद क्या करेंगे? एक line इदर को, एक line इदर को, एक इदर को और एक इदर को. और ये जो उपर वाला जो portion है, यहाँ पे हम इस तरह से बना लेंगे. अब इस lines, जो lines draw की थी, इनको हम क्या कर लेंगे? डबल कर लेंगे. डबल कर लेंगे. अब इसके बाद हमने क्या करना है? लीफ draw करनी है. अ जो कैसे करनी है? मैं यहाँ पर design बना रही हूँ. आप देखिए कैसे बनानी है? एक line लगाई. ओके. एक line अंदर से. इस तरह से. एक दूसरा design बना रही हूँ. आपको जो easy लगे, आप इन दोनों मेंसे कोई वर्जी लीफ यहाँ पर draw कर सकते हैं. ठीक है? अब हम यहाँ draw करना शो करेंगे. ठीक है? मैंने यह वाले shape ली है. अब जी बीटा देखिए हमने क्या किया है? leaves को draw कर लिया है. नेक्स अब हम क्या करेंगे? हम bird show करेंगे. इस part is bird. ओके. यह कौन सा part है आपका bird? अब हम क्या draw करेंगे? flower. कहीं मर्जी आप draw कर सकते हैं. यह देखिए. मै मैंने flower draw कर दिया. ओके. नेक्स हम क्या draw करेंगे? अब fruit. अब बेटा देखो इस तरह से हमने क्या किया? plant की diagram draw की. अब हम draw करने के बाद क्या करेंगे? लेबलिंग करेंगे. ठीक है? कहाँ से चुरू करेंगे? हम bottom से चुरू करेंगे. ओके. तो. हाँ जी बेटा देखिए. यह कौन सा पार्ट है आपका? underground part. यह दिए, root. root is the underground part of the plant. जो हमें नहीं दिखाए देता है. तो हम यहाँ क्या लिखेंगे? root. okay. this part is stem. and this one is leaf. this one is branch. okay. and this part is fruit. and this part is flower. and one another part is bud. okay. तो बिटा देखिए इस तरह से हमने plant की diagram की practice की और इसकी जो different parts हैं इनको label किया. आपने भी इस तरह से plant की diagram की practice करने है और जो different parts हैं उनको label करना है. और ध्यान रखना है जब भी आप different parts of plant के name लिखेंगे तो one side. जैसे मैंने एक तरफ सभी parts के नाम लिखे हैं आपने भी एक side पे ही लिखने हैं. ठीक है इसके बाद आप यहाँ पे सुंदर सुंदर करके plant लिख सकते हैं. ओके बाई बाई